दर्शकों, दीपावली जिसे हम हर वर्ष बड़े धूमधाम से मनाते हैं और हम सब ये जानते हैं कि इस दिन भगवान श्री रामचंद्र जी चौदह वर्ष का वनवास काटकर रावण का वध करके अपनी नगरी अयोध्या में पधारे थे और जिस कारण उनका धूमधाम से स्वागत किया जाता है, उनकी पूजा और अर्चना की जाती है। हरे कृष्णा दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। तो दीपावली एक दिन का उत्सव ना होकर ये पाँच दिन के उत्सव का समूह है। पाँच दिन का ही दीपावली जिसमें बहुत कुछ शामिल होता है, जिसमें धनतेरस की पूजा होती है, नरक चतुर्दशी होती है, उसके बाद भैया दूज होता है, गोवर्धन पूजा होती है। तो एक प्रकार से कहें कि बहुत बड़ा दिन होता है हम सब भारतीयों और सनातन धर्म के लोगों के लिए। साथ ही दीपावली की रात तंत्र सिद्धि की रात्रि भी कहा जाता है, क्योंकि इस रात्रि को एक सिद्धिदात्री की रात्रि भी कहा जाता है। दीपावली के दिन माता के तीन स्वरूपों की पूजा की जाती है, जिसमें माता लक्ष्मी, माता सरस्वती और माता काली की पूजा का विधान है। माता लक्ष्मी और माता सरस्वती की पूजा शाम के वक्त स्थिर लगन में की जाती है, लेकिन माता काली की पूजा मध्य रात्रि से शुरुआत में की जाती है। जिनको भी तंत्र मंत्र में सिद्धि प्राप्ति करनी होती है वो दिवाली की रात को मध्य रात्रि रात के बारह बजे के बाद अपने मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं। इसका बहुत बड़ा महत्व है, वो हम समझेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ अन्य महत्व को भी समझना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले हम समझेंगे इसका धार्मिक महत्व क्या है। हम सब जानते हैं कि श्री रामचंद्र जी का स्वागत हुआ था अयोध्या नगरी में। साथ ही हम ये समझेंगे कि इस दिन लक्ष्मी जी की भी पूजा की जाती है और गणेश जी के साथ इस दिन लक्ष्मी माता का प्रादुर्भाव हुआ था, यानी उनका उनका जन्म हुआ था, वो समुद्र मंथन से प्रकट हुई थी। तो इस कारण माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए, क्योंकि हमारे घर में धन्य धान्य और सुख समृद्धि बनी रहे, तो इसलिए माता लक्ष्मी का आवाहन और उनका पूजा करना बहुत ही आवश्यक है। और क्योंकि प्रत्येक पूजा में सर्वप्रथम गणेश जी की पूजा की जाती है, जो कि सभी विघ्नों को हरते हैं, तो इसलिए उनकी भी पूजा करना नितांत आवश्यक है। और इस दिन भगवान श्री रामचंद्र जी की पूजा तो है ही। इसके अलावा धार्मिक महत्व होने की वजह से ये हमारे जीवन में बहुत बड़ा महत्वपूर्ण भाग भी निभाती है। हमारे जीवन में एक प्रकार की नई उमंग और नए जीवन की शुरुआत भी करती है, क्योंकि क्योंकि हिंदू वर्ष के अनुसार इसी समय से आप नया बही खाता जो है, जो व्यापारी लोग हैं वो शुरुआत करते हैं। इसके अलावा ये धार्मिक महत्व को तो अपने पर भीतर रहती है, इसके अलावा इसका आध्यात्मिक महत्व भी बहुत है, क्योंकि आज के समाज में जहाँ ईर्ष्या, जलन, एक दूसरे के प्रति बुरी भावना या बुराई बहुत ज़्यादा फैल गई है, वहाँ पे रामायण में श्री राम जी का चरित्र हमें ये संदेश देता है कि बुराई कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, अंत में उसकी हार निश्चित है। सत्यमेव जयते, यानी असत्य पर सत्य की जीत निश्चित है। तो आपको इस इससे प्रेरणा लेनी चाहिए कि आप किस जीवन में किसी भी प्रकार का बाधा या मुश्किलें का सा, सा, सामना क्यों ना करना पड़ रहा हो, लेकिन आपको अपनी निष्ठा ईश्वर के प्रति या भगवान के प्रति अपने विश्वास को बिल्कुल भी कम नहीं करना चाहिए। उनका विश्वास और आशीर्वाद लेके आप अपने जीवन की प्रत्येक समस्याओं का सामना करते हैं। तो इस प्रकार का आध्यात्मिक संदेश और महत्व को दर्शाती है दीपावली। दर्शकों, दीपावली का स्वास्थ्य का भी बहुत महत्व है। किस प्रकार से वो हम समझेंगे। घर में सफाई तो हम नित्य करते हैं, लेकिन दीपावली वाले दिन हम, यानी दीपावली से पहले हम अपने घर की गहनता से सफाई करते हैं। जितने भी कबाड़ कूड़े हैं वो सबको घर से बाहर निकालते हैं। ये एक सकारात्मक का सूचक है, क्योंकि घर में पड़े कबाड़ डेफिनेटली घर में एक नकारात्मक को बढ़ाते हैं। और जब घर में सकारात्मक रहती है तो मन प्रसन्न रहता है और इसकी वजह से हमारा स्वास्थ्य भी ठीक रहता है। हमारे शरीर के जितने ऑर्गेन्स हैं वो बेहतर तरीके से काम करते हैं। इसके अलावा दीपावली जो है वर्षा ऋतु के बाद की जो है त्यौहार माना जाता है और इस दौरान के वातावरण में बहुत से जीवाणु, बहुत प्रकार के कीट पतंगे या मच्छर फैल जाते हैं। दीपावली की रात प्रज्वलित किए गए दीपक से वातावरण में जितने भी जीवाणु हैं, ये जितने भी मच्छर हैं, कीट पतंगे, उनका नाश होता है। तो स्वास्थ्य की दृष्टि से भी दीपावली अत्यंत महत्वपूर्ण है। अब मानसिक दृष्टि से और सांस्कृतिक दृष्टि से दीपावली किस प्रकार महत्वपूर्ण है? देखिए, जब दीपावली का पर्व आता है तो हम तरह तरह के व्यंजन बनाते हैं, मिठाइयाँ बनाते हैं, घर को सजावट से सजाते हैं। इस इसके अलावा हम अपने जो है पारंपरिक परिधान पहनते हैं या ट्रेडिशनल ड्रेस पहनते हैं। इसके अलावा अपने रिश्तेदारों और मित्रों के घर जाते हैं, उनके मिठाइयाँ बांटते हैं। इस प्रकार आना जाना होता है और संस्कृति को बढ़ावा मिलता है, तो जिसकी वजह से हमारे लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है सांस्कृतिक दृष्टि से। आर्थिक दृष्टि से भी देखा जाए तो दीपावली बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस दिन व्यापार दोगुना हो जाता है, व्यक्ति हर प्रकार की खरीदारी करता है और देश और समाज में आर्थिक संपन्नता देखी जाती है। चौतरफा आप एक प्रकार से कहते हैं कि आपके जीवन में खुशहाली लाते हैं, आर्थिक संपन्नता आती है, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इसी कारण से दीपावली वाले दिन माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है, भगवान गणेश जी की पूजा की जाती है। अब इसको हम समझेंगे इसका ज्योतिषीय महत्व क्या है। हिंदू पर्व और त्यौहार पर ग्रहों की दिशा और विशेष योग मानव समुदाय के लिए बहुत ही शुभ फलदायिनी होती है। दरअसल दीपावली के आसपास सूर्य तुला राशि में रहते हैं और चंद्रमा भी उनके साथ युति में रहते हैं, जो एक स्वाति नक्षत्र में स्थित रहते हैं। तुला राशि खुद में एक संतुलित राशि है, साथ ही ये अपक्षपात को दर्शाती है, न्याय को दर्शाती है और तुला राशि में सूर्य और चंद्रमा की उपस्थिति एक प्रकार की शुभ मानी जाती है। तो ज्योतिषीय महत्व से भी दीपावली अत्यंत शुभ मानी गई है। दर्शकों, जैसे मैंने बताया था कि दीपावली के दिन आप तंत्र मंत्र की सिद्धि भी कर सकते हैं, क्योंकि एक सिद्धिदात्री की रात्रि है, अमावस्या की रात्रि है। साथ ही इसमें दीपावली के पर्व की वजह से इसका महत्व जो है दोगुना हो जाता है। तो आप कम समय में किसी मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं। आप माता लक्ष्मी के मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं, भगवान हनुमान जी के मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं, शिव जी के मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं, या भैरव भगवान के मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं, या कृष्ण जी के मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं। इसके लिए आपको मध्य रात्रि के बाद यानी 12 बजे के बाद आपने जहाँ पे अपनी पूजा की वेदी रखी है वहाँ पे आप आसन बिछाकर बैठ जाएं। साथ ही आप जो है दीप प्रज्वलित करें और अपने जो मंत्र आपको सिद्ध करना है उसकी माला लें। जैसे कि अगर आपको जो है गायत्री मंत्र सिद्ध करना है तो उसके लिए आप तुलसी की माला या कमलगट्टे की माला ले सकते हैं। इसका प्रयोग आप लक्ष्मी मंत्र को सिद्ध करने के लिए भी कर सकते हैं। स्फटिक माला भी प्रयोग कर सकते हैं। शिव जी के लिए आपको रुद्राक्ष की माला की आवश्यकता पड़ेगी और कृष्ण जी के मंत्र के लिए आपको तुलसी माला की आपको आवश्यकता पड़ेगी। आप हनुमान मंत्र को भी सिद्ध करना चाहते हैं तो उसके लिए आप तुलसी माला का प्रयोग कर सकते हैं। आपको ये माला कम से कम 11 बार करनी है, यानी 108 दाने की माला को आप किसी भी मंत्र को सिद्ध करने के लिए उसको 11 बार आपको करना है और इसके आधार पर यानी कि आपको 1100 बार आपको उस मंत्र को बोलना है। उसके बाद नित्य उसको मंत्र को करना है, आप कभी भी उसको में गैप मत डालिएगा। तो इस प्रकार इस प्रकार से आपको उस मंत्र की सिद्धि प्राप्त होगी। दुर्गा कवच में ऐसे बहुत से मंत्र दिए गए हैं जिसमें आपको सिद्धि मिल सकती है। उसमें आप ये मंत्र जो है खुद ही एक सिद्धि मंत्र है, तो आप इसे दीपावली की रात अगर 11 माला करेंगे तो आपको इसमें जो है दक्षता प्राप्त होगी, साथ ही ये मंत्र आपके लिए सिद्ध हो जाएगा। तो पूरी लगन, विश्वास, श्रद्धा के साथ करें और भगवान का आशीर्वाद लेके करें तो आपको सिद्धि ज़रूर प्राप्त होगी। दर्शकों, मैं कुछ उपाय बताऊंगी, ये उपाय भी आप दीपावली वाले दिन करें, इससे आपकी जो भी समस्याएं हैं या जो भी उद्देश्य से लेकर आप ये उपाय करेंगे तो निश्चित तौर से आपको सफलता मिलेगी। ये उपाय इस प्रकार है। दर्शकों, दीपावली वाले दिन आप ये प्राचीन ज्योतिषीय उपाय जरूर करें। यदि आपको कोई भी आर्थिक समस्या है और माता की प्रसन्नता आपको प्राप्त करनी है तो दीपावली की शाम को पूजा के बाद आप शंख ध्वनि जरूर बजाएं। इससे घर में घर में जो भी दरिद्रता होती है वो दूर होती है। इसके अलावा आप लक्ष्मी गणेश जी की यंत्र की स्थापना आप इसी दिन कर सकते हैं अपने कार्यस्थल पर या जहाँ पे आप आपका व्यवसाय है वहाँ पे श्री लक्ष्मी जी और श्री गणेश जी के यंत्र की स्थापना करें। इससे धन संपदा बनी रहती है। यदि पुराने कर्जे से परेशान है तो माता लक्ष्मी को सफ़ेद मिठाई का भोग लगा के बाकी मिठाइयाँ गरीबों में बांट दें, इससे आपके कर्जे से मुक्ति मिलती है। साथ ही खुशियाँ जितनी बांटते हैं उतनी बढ़ती है। इसके अलावा यदि आप आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं या उससे गुजर रहे हैं तो दीपावली की शाम आप पीपल के वृक्ष के पास सात दीपक प्रज्वलित करें, उसके बाद उसकी परिक्रमा करें तो इससे आपकी जो भी आर्थिक समस्या है वो दूर होती है। और ये भी कहा जाता है कि पीपल के वृक्ष में भगवान विष्णु का वास होता है। इसके अलावा माता लक्ष्मी के पूजा में गोमती चक्र का विशेष महत्व है। आप ग्यारह गोमती चक्र काली हल्दी के साथ लाल कपड़े में बांधकर यानी पूजा के बाद इसको अपनी तिजोरी में रख दें। इसी प्रकार आप स्फटिक के श्रीयंत्र की पूजा करके लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रखेंगे तो धन संपदा बनी रहती है। धन से संबंधित कोई भी दिक्कत आपको सामना करना नहीं पड़ता। साथ ही क्योंकि लक्ष्मी जी चंचलता के लिए जानी जाती है तो आपके धन में एक स्थिरता बनी रहती है। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। हरे कृष्णा।